हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है मेरे चैनल Reet Designs में। तो आज हम Fabric Patti के साथ Palazzo Pant का एकदम नया डिज़ाइन बनाएंगे। पूरे यूट्यूब पे आपको ये वाला डिज़ाइन कहीं नहीं मिलेगा। तो चलिए हम अपने इस डिज़ाइन को बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले ना मैंने सेम Palazzo Pant वाले फैब्रिक से ये एक पट्टी कट की है। ये पट्टी मैंने साढ़े तीन इंच चौड़ी रखी है और लंबाई में ना अपनी Palazzo Pant की मोहरी के जितनी ही ली है। और इसकी उल्टी साइड पे ना ऐसे मैंने पेपर पेस्टिंग भी लगा ली है। अब हमने ना इस पट्टी के दोनों साइडों पे ना एक लेस स्टिच करनी है। मैंने इस पट्टी के ना दोनों साइडों पे आधे आधे इंच का मार्जिन लेते हुए दो हल्के हल्के मार्क कर लिए हैं। अब हमने ना इसी मार्किंग के ऊपर अपनी ये वाली लेस को रखते हुए स्टिच कर लेना है। तो मार्किंग के ऊपर लेस को ऐसे रखेंगे और लेस की किनारी को दबाते हुए ना हमें सिलाई लगा लेनी है। हमें सिर्फ लेस की ना ये पंखुड़ियाँ ही दिखानी है, बाकी की लेस को ना हमने ऐसे सिलाई के नीचे दबा लेना है। तो एक तरफ हमने ऐसे लेस को स्टिच कर लिया। अब हमने दूसरी तरफ भी ऐसे ही लेस को रखते हुए स्टिच कर लेना है। तो दोनों तरफ ना हमने ये वाली लेस को ऐसे स्टिच कर लिया है। अब हमने ना बिल्कुल इसके सेंटर में जिगजैग वाला पैटर्न स्टिच करना है। तो चलिए वो रेडी कर लेते हैं। तो जिगजैग वाला पैटर्न रेडी करने के लिए ना मैंने सेम Palazzo Pant वाले ही फैब्रिक से ये एक पट्टी कट की है। ये पट्टी मैंने ना दो इंच चौड़ी रखी है ऐसे, और लंबाई में ना मैंने ये एक मीटर के करीब ली है। अब हम इस पट्टी को ना ऐसे डबल फोल्ड करेंगे और पहले ऊपर की तरफ ऐसे और फिर यहाँ पे ऐसे सिलाई लगा लेंगे। ऐसे सिलाई लगाते हुए ना हमें पौना इंच चौड़ी एक पट्टी रेडी कर लेनी है। तो मेरे ऐसे ही नए नए डिज़ाइंस देखने के लिए ना मेरे यूट्यूब चैनल को Subscribe कर लीजिए, साथ में बेल आइकॉन ज़रूर दबाएं ताकि मेरी आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो ऐसे पट्टी पे हमने सिलाई लगा ली है। अब हमने ना बंद वाली साइड से ना इसे पलट लेना है। तो बंद वाली साइड से ना हम थोड़ा सा इसे अंदर की तरफ करेंगे और फिर किसी भी सिलाई या पिन की मदद से ना इसे पलट लेंगे। ये खुली पट्टी है, आसानी से पलटी जाएगी। तो मेरे ऐसे ही डिज़ाइंस देखने के लिए मेरे Facebook पेज को फॉलो कर लीजिए। मैं हर रोज़ एक नई वीडियो Facebook पे भी डालती हूँ। तो ऐसे ना हमने अपनी पट्टी को फ्लिप कर लेना है। लंबी पट्टी रेडी करनी है आपने इस तरीके से। अब हमने ना ये वाली पट्टी को ना ऐसे इसकी सिलाई को ना बिल्कुल सेंटर में लाते हुए इसे प्रेस के साथ अच्छे से बिठा लेना है। तो पट्टी को ना मैंने प्रेस करके अच्छे से रेडी कर लिया है, इस सिलाई को बिल्कुल बीच में लाते हुए। अब हम इस पट्टी को सीधा करेंगे और इसका ना ट्रायंगल बनाएंगे ऐसे, एक तरफ से ऐसे घुमाएंगे और दूसरी तरफ से ना ऐसे।
तो ऐसे हमारा ये ट्रायंगल आ जाएगा। तो ये अब हमने एक तरफ से घुमाया ना पट्टी को, अब हम दूसरी तरफ से भी ऐसे ही घुमा देंगे पट्टी को। इसका भी दूसरी तरफ ऐसे ही ट्रायंगल बना लेंगे। और इस पट्टी का ना ट्रायंगल बनाते हुए ना हमने अच्छे से प्रेस करते जाना है ताकि ये खुले ना, ऐसे ही रहे। तो अभी मैं आपको ना इसे प्रेस करके दिखाती हूँ। तो एक ट्रायंगल हमने ऐसे बना लिया ना पट्टी का। अब हमने ना इसे पानी डाल के अच्छे से प्रेस कर लेना है। फिर दूसरी तरफ से इसका ट्रायंगल बनाना है ऐसे ही। अब हम यहाँ पे भी पानी डाल के इसे प्रेस कर लेंगे। बस ऐसे ही ना हमने साथ साथ करके ट्रायंगल बनाते जाना है, एक इस तरफ वाला और एक इस तरफ वाला। तो ऐसे हमारा एक खूबसूरत जिगजैग वाला पैटर्न रेडी हो जाएगा Fabric Patti के साथ ही। तो फ्रेंड्स, मैं बहुत ही आसान तरीके से ना आपको ये वाला जिगजैग वाला डिज़ाइन बनाना बता रही हूँ। बिगनर्स भी इस तरीके से ना आसानी से ये जिगजैग वाला पैटर्न ना घर पे ही बना सकेंगे। बस ऐसे ही ना हमने पट्टी के दोनों तरफ ट्रायंगल बनाते जाना है और इसे प्रेस के साथ अच्छे से बिठाते जाना है। थोड़ा सा पानी डाल लेते हैं ताकि इजी हो जाए। फिर ये ऐसे ही बैठ जाएंगे, ट्रायंगल हमारे खुलेंगे नहीं। ऐसे ही ना ट्रायंगल बनाते हुए ना हमें इसे ना अपनी प्लाजो पैंट की मोहरी के जितना लंबा रेडी कर लेना है पैटर्न को। तो अभी मैं आपको ना अपना ये पूरा पैटर्न रेडी करके दिखाती हूँ। तो ये देखिए कितना खूबसूरत हमने ये जिगजैग वाला पैटर्न ना प्रेस के साथ ही रेडी कर लिया है। अब हमने ना इस पैटर्न को ना ये वाली पट्टी के ऊपर ना बिल्कुल इसके सेंटर में रखते हुए स्टिच कर लेना है। ऐसे हमने इसे सेट करके रख लेना है और बिल्कुल इसके बीच में एक सिलाई लगा लेनी है। ऐसे अगर आप इसके बीच में सिलाई लगाएंगे ना तो आपकी सिलाई दिखेगी भी नहीं, बिल्कुल इसी के बीच में छिप जाएगी। तो ऐसे हमारा ये बहुत ही ईजी एंड यूनिक डिज़ाइन ना बनके तैयार होगा। तो ऐसे ना हमने इस पैटर्न को रेडी कर लिया है बिल्कुल इसके सेंटर में एक सिलाई लगाते हुए। अब हमने ना इसे नीचे से फोल्ड कर लेना है। तो उसके लिए ना मैंने सेम प्लाजो पैंट वाले ही फैब्रिक से ये एक पट्टी रेडी की है। तो ये मैं आपको बता दूं कितनी चौड़ी और कितनी लंबी ली है मैंने। ये पट्टी ना मैंने दो इंच चौड़ी ली है और लंबाई में ना इसी के बराबर ली है। और इसकी उल्टी साइड पे ना ऐसे पेपर पेस्टिंग लगा के मैंने दोनों तरफ से आधा आधा इंच अंदर की तरफ फोल्ड कर लिया और फिर इसे ऐसे फोल्ड करते हुए ना मैंने प्रेस कर लिया। अब हम इस पट्टी को ना ऐसे खोल के रखेंगे और अपने ये वाले पैटर्न को ना इसके अंदर ऐसे दबाते हुए लेस की ना सिर्फ पंखुड़ियाँ दिखाते हुए ना हमने यहाँ पे एक टॉप स्टिच लगा लेनी है यहाँ पे। तो फ्रेंड्स, हमने इस पैटर्न को ना नीचे से ऐसे फोल्ड भी कर लिया है। अब हम इस पैटर्न को अपनी पैंट के साथ स्टिच करेंगे। तो पैंट को खोल के ऐसे सीधा करके रखेंगे और पैटर्न को ना इसके ऊपर ऐसे उल्टा करके रखेंगे, बिल्कुल बराबर रखेंगे और यहाँ पे लेस वाली सिलाई के ऊपर ही सिलाई लगा लेंगे। तो यहाँ पे हमने ऐसे सिलाई लगा ली है। अब हम इस पैटर्न को ना नीचे की तरफ सीधा कर देंगे और यहाँ पे भी ना एक टॉप स्टिच लगा लेंगे।
तो ऊपर की तरफ हमने ना यहाँ पे किनारी की सिलाई भी लगा ली है और ये डिज़ाइन ना हमारा ऐसे बन के तैयार हो गया है। अब हमने क्या करना है, ये ट्रायंगल के ना कोने कोने पे एक एक पर्ल पेस्ट कर देना है फैब्रिक ग्लू के साथ, यहाँ यहाँ पे। तो मैं यहाँ पे ना ये हाफ पर्ल पेस्ट कर दूँगी। ये फैब्रिक ग्लू ना हमारी धोने से नहीं उतरती, इसीलिए आप बिना टेंशन से ना इसके साथ कोई भी पर्ल पेस्ट कर सकते हो। वैसे अगर आप चाहो तो ये ट्रायंगल के कोने कोने पे ना सुई धागे के साथ पर्ल स्टिच भी कर सकते हो। मैं यहाँ पे पेस्ट कर रही हूँ ये वाले पर्ल। पर्ल्स के साथ ना हमारा ये डिज़ाइन और भी खूबसूरत लगेगा। तो अभी मैं आपको ना अपने सारे पर्ल यहाँ पे पेस्ट करके दिखाती हूँ। तो ये देखिए दोस्तों, सारे पर्ल हमने यहाँ पे ऐसे पेस्ट भी कर लिए हैं और ये सूख भी चुके हैं। और देखिए कितना सिंपल और ब्यूटीफुल हमारा ये डिज़ाइन लग रहा है ना। तो अब हम इसे फिटिंग की सिलाई लगा लेते हैं। तो फिटिंग की सिलाई भी हमने इसे लगा ली है और हमारा ये डिज़ाइन ना ऐसे बन के पूरी तरह से रेडी हो गया है। तो अभी मैं आपको ना इस डिज़ाइन की लेंथ भी बता देती हूँ। इसकी जो लेंथ है ना वो हमारी साढ़े तीन इंच के करीब रेडी हुई है। आपने अपनी जो पैंट की लेंथ है वो साढ़े तीन इंच कम कट करनी है। तो चलिए अभी मैं आपको ना इसे पहन के भी दिखाती हूँ। तो पहनने के बाद हमारा ये प्लाजो पैंट का डिज़ाइन कुछ ऐसे आ जाएगा। तो आप भी ये वाला डिज़ाइन अपनी प्लाजो पैंट पे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। डिज़ाइन और वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, साथ में बेल आइकॉन ज़रूर दबाएं ताकि मेरी आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए नेक्स्ट किसी और डिज़ाइन के साथ मिलते हैं। Till then bye bye.